Patna Update देखते रहें।
बिहार भाजपा के युवा चेहरे ऋतुराज सिन्हा को भाजपा में बड़ी जिम्मेदारी दी गई है। ऋतुराज सिन्हा को जेपी नड्डा ने पार्टी में राष्ट्रीय मंत्री के तौर पर नियुक्त किया गया है। ऋतुराज सिन्हा के राजनीतिक सफर की अगर बात की जाए तो ऋतुराज सिन्हा 2005 से राजनीतिक में सक्रिय हैं। ऋतुराज 2014 लोकसभा चुनाव में फ्रंट लाइन पर काम करते दिखे। 2014 के लोकसभा चुनाव में ऋतुराज सिन्हा को कैंपेन कमेटी में बड़ी जिम्मेदारी दी गई थी। साल 2015 में ऋतुराज सिन्हा को अमित शाह ने प्रचार अभियान समिति के सदस्य के तौर पर दायित्व सौंपा, जो अपने आप में बेहद महत्वपूर्ण और जिम्मेदारी भरा पद था। 2017 से 2020 के बीच ऋतुराज नित्यानंद राय की प्रदेश कमेटी में बतौर प्रदेश पदाधिकारी भी काम कर चुके हैं। 2019 लोकसभा चुनाव में ऋतुराज सिन्हा को राष्ट्रीय दायित्व दिया गया। ऋतुराज 2019 के लोकसभा चुनाव में नेशनल कैंपेन कमेटी के सदस्य बनाए गए। इस कमेटी में 8 सदस्य थे, जिसका नेतृत्व स्वर्गीय अरुण जेटली तब कर रहे थे। ऋतुराज ने इस दौरान भी अपनी काबिलियत साबित की और पार्टी के वरिष्ठ नेताओं के चहेते बन गए। 2020 के विधानसभा चुनाव के दौरान ऋतुराज सिन्हा भाजपा के मैनिफेस्टो आत्मनिर्भर बिहार के सूत्रधार के तौर पर सामने आए और उन्होंने मैनिफेस्टो में कई सारी ऐसी चीज़ों को शामिल करवाया जिससे भाजपा को आम लोगों से कनेक्ट करने में बड़ी मदद मिली, जिसका नतीजा भी निकलकर सामने आ गया है। भाजपा ने बड़ी जीत विधानसभा चुनाव में हासिल की। ऋतुराज एक सफल उद्यमी भी हैं। ऋतुराज को अगर बिहार का ग्लोबल बिहारी कहा जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं मानी जाएगी। युवा उद्यमी के साथ साथ ऋतुराज ने बड़े पैमाने पर बिहार के लोगों को रोजगार मुहैया कराने का भी काम किया है। इससे पहले ऋतुराज को प्रधानमंत्री ने अपने कोर कमेटी का कमेटी का सदस्य बनाया था। इस दौरान ऋतुराज ने एनसीसी के लिए कई सारी योजनाओं पर काम करना शुरू किया। अब।